Hello students, welcome back to the Toppers Talk. हाजिर आपका दोस्त फिर एक बार न्यू इन्फॉर्मेशन के साथ। दोस्तों, इसके पहले मैंने आपके साथ एक पोस्ट शेयर की थी जो कि CBSE के एप्लीकेशन फॉर्म के रिलेटेड थी और उसी के बारे में आपसे डिटेल में इन्फॉर्मेशन शेयर करने वाला हूं, जिसमें मैं आपको eligibility criteria क्या रहेगा, उसका एप्लीकेशन फॉर्म आपको कैसे फिलअप करना है और उसका लास्ट डेट क्या रहेगा, सारी डिटेल में इन्फॉर्मेशन मैं आपके साथ पूरा प्रैक्टिकली आपके साथ शेयर करने वाला हूं। सो दोस्तों, इसी तरीके से जो भी CBSE की ऑफिशियल और ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन होती है वो हमेशा आपके साथ मैं शेयर करता रहता हूँ। सो चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर से कर लेना और नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी जरूर से प्रेस कर लेना ताकि CBSE के सारे अपडेट्स आपको लगातार मिलते रहे। तो चलिए विदाउट डिले वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो, दोस्तों, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं ये CBSE का ऑफिशियल नोटिफिकेशन है जो कि प्राइवेट कैंडिडेट्स के रिलेटेड है क्लास टेंथ के। तो इस नोटिफिकेशन में CBSE ने क्या कहा है उसके रिगार्डिंग पहले हम लोग एक बार समझ लेते हैं और किन स्टूडेंट के लिए एप्लीकेबल होगा वो भी एक बार हम लोग यहाँ पर देख लेते हैं। तो यहाँ पे फर्स्ट में दिया गया है along with the term two examination in the month of March और April 2022, CBSE will also hold the examination for following categories of students. तो यहाँ पे CBSE ने ये कहा है कि टर्म टू की एग्जामिनेशन जो कंडक्ट होने वाली है 2022 में मार्च या फिर अप्रैल में, उसी के साथ साथ ये एग्जामिनेशन भी कंडक्ट की जाएगी जो भी प्राइवेट कैंडिडेट्स रहेंगे उनके लिए क्लास टेंथ की, राइट। अब ये एग्जामिनेशन कौन से कैंडिडेट दे पाएंगे उसकी यहाँ पे इन्फॉर्मेशन दे रखी है। यहाँ पे पूरे जो लिस्ट दे रखा है वो सारे कैंडिडेट एग्जामिनेशन को दे पाएंगे, जिसे एक बार हम लोग अच्छे से समझ लेते हैं। तो यहाँ पे फर्स्ट नंबर पे दिया गया है candidates who have been declared essential repeat in 2021। तो यहाँ पर जो भी एसेंशियली रिपीटेड होंगे स्टूडेंट्स उनको यहाँ पर पार्टिसिपेट करना हो तो कर सकते हैं स्टूडेंट्स। Then उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट में बताया गया है candidates who have been placed in compartment in main 2021 examination. और जो स्टूडेंट कंपार्टमेंट एग्जामिनेशन में भी रहे थे मेन एग्जामिनेशन में 2021 की, वो भी इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। और उसके बाद थर्ड नंबर के पॉइंट में यहाँ पे दिया गया है candidate who have been placed in compartment in August और सितंबर 2021। तो यहाँ पे जो भी स्टूडेंट अगस्त और सितंबर के कंपार्टमेंट एग्जामिनेशन में थे 2021 में, वो भी इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। Then उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है candidates who have been declared fail in 2016, 17, 18, 19 and 20। जो भी स्टूडेंट्स फेल हुए थे 2016, 17, 18, 19 और 20 में, वो भी इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। Then उसके बाद फिफ्थ नंबर का पॉइंट है, यहाँ पे ये बताया गया है कि जो स्टूडेंट पास आउट हो चुके थे 2021 में और अपनी इंप्रूवमेंट के लिए एग्जामिनेशन देना चाहते हैं पर्टिकुलर एक सब्जेक्ट या फिर उससे ज़्यादा सब्जेक्ट के लिए, वो भी इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। सिक्स नंबर के पॉइंट में यहाँ पे बताया गया है जो स्टूडेंट पास आउट हुआ था 2020 और 2021 में और अपीयर होना चाहते हैं इस एग्जामिनेशन में एडिशनल सब्जेक्ट के लिए, वो भी इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। और सेवन्थ नंबर के पॉइंट्स में ये बताया गया है कि जो भी वुमेन कैंडिडेट्स है क्लास टेंथ या फिर इक्विवेलेंट एग्जामिनेशन को पास आउट किया है 2020 या उसके पहले, राइट, और दिल्ली की टेरिटरी से वो बिलोंग करते हैं तो वो भी इस एग्जामिनेशन में पार्ट ले सकते हैं। और एट्थ नंबर के पॉइंट में ये बताया गया है कि जो भी फिजिकली हैंडीकैप्ड स्टूडेंट रहेंगे और बोनीफाइड रेसिडेंट स्टूडेंट्स है दिल्ली टेरिटरी के, वो स्टूडेंट्स इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। एंड लास्ट पॉइंट में ये बताया गया कि जो भी पत्राचार विद्यालय के स्टूडेंट्स हैं दिल्ली के, वो भी इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। देन उसके बाद यहाँ पर नीचे इन्फॉर्मेशन दी गई है कि इसकी जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो दो बारह दो हज़ार इक्कीस यानी कि आज से इसकी एग्जामिनेशन फॉर्म रिलीज होने वाले हैं और आप इसके फॉर्म जो है वो फिलअप कर पाएंगे। इसका फॉर्म कैसे फिलअप करना है वो इसके नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको गाइड करने वाला हूँ। मैं आपको डिटेल में गाइड कर दूंगा किस टाइप से आपको फॉर्म को फिलअप करना है। देन उसके बाद यहाँ पर आपको एप्लीकेशन फॉर्म कहाँ पे जाके फिलअप करना है उसकी इन्फॉर्मेशन दे रखी है और उसके बाद काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पर दे रखी है जिसे आपको फॉलो करना है, जिसमें आपको ये बताया गया है कि इसमें आपका जो सिलेबस रहेगा वो अकॉर्डिंग टू टर्म टू का ही रहेगा सिर्फ। तो यहाँ पे मेंशन किया हुआ है, all may note that the examination for this categories of students will be conducted on the basis of syllabus for term two only. तो यहाँ पे आपको जो टर्म टू का जो सिलेबस रहेगा उसे ही यहाँ पे फॉलो करना रहेगा। उसका सिलेबस भी यहाँ पर दे रखा है, इसका लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, उसे जाकर के आप जरूर से एक बार चेकआउट कर लीजिएगा। तो दोस्तों अब इसका फॉर्म कैसे फिलअप करना है वो आज फॉर्म रिलीज हो जाएगा, तो मैं एक बार फॉर्म को देख लूंगा और कैसे आपको फिलअप करना है उसका स्टेप बाय स्टेप पूरा गाइडेंस भी आपको मैं दे दूंगा। दोस्तों ये वीडियो आपको जरा सा भी इन्फॉर्मेटिव और हेल्पफुल लगा हो तो प्लीज इसे लाइक जरूर से कर लीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर से करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बने रहिएगा मेरे साथ toppers talk में।